सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएँ। Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी देश के एक बड़े अखबार के माध्यम से आपको दे रहा हूं। यहां पर ये इंफॉर्मेशन, ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और एक बड़ी न्यूज़ है सभी एनआईओएस कर रहे, एनआईओएस से डीएलएड कर रहे शिक्षकों के लिए। तो आप इसको आखिर तक देख लें, समझ लें। देखिए, यहाँ पर जो न्यूज़ निकल कर सामने आई है एक बड़े घोटाले के बारे में आई है, एक तरह से स्कैम के बारे में आई है और इसका, इसका प्रभाव आप पर भी पड़ सकता है, एनआईओएस के रिजल्ट पर भी आ सकता है। तो ये आप देखें, यहाँ पर ये स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये दैनिक भास्कर अखबार की 24 जून की ही ये न्यूज़ है 2018 की। तो लेटेस्ट न्यूज़ है ये और दैनिक भास्कर एक देश का बड़ा अखबार है, तो इसमें कोई शक नहीं है कि ये न्यूज़ किसी भी तरह से गलत है। तो दैनिक भास्कर की कवरेज है ये। तो यहाँ पर जान लेते हैं इसमें क्या लिखा गया है इस न्यूज़ में। तो यहाँ पर देखिए बताया गया कि जिन स्कूलों में बच्चों की संख्या 200 से भी कम है वहाँ पर 42 अनट्रेन्ड टीचरों ने डीएलएड के लिए रजिस्ट्रेशन करा लिया है। तो इस हेडिंग के साथ ये न्यूज़ पब्लिश हुई है और यहाँ पर बताया गया है यूडाइस तो यूडाइस कोड जो होता है आपका, उसमें गलत जानकारी देने वाले विद्यालयों पर कार्रवाई की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है। तो गलत तरीके से स्कैम करके यहाँ पर शिक्षकों का एडमिशन कराया गया है स्कूल्स में, ये ऐसा बताया गया है। उसके लिए कार्रवाई शुरू हो गई है। बाकी इसमें डिटेल्स और आंकड़े दिए हुए हैं। जिले के पाँच सौ छियानवे, ये यहाँ पर जिस जिले की जानकारी है, झारखंड से जम, जमशेदपुर से ये न्यूज़ है। तो यहाँ पर जांच के प्रथम चरण में उन्होंने पाया कि 2016 से 2017, यानी कि जब से डीएलएड का एडमिशन शुरू हुए हैं एनआईओएस से, शिक्षित शिक्षकों की संख्या में अप्रशिक्षित जो शिक्षकों की संख्या है उनमें काफ़ी इजाफा एकदम से हो गया है। यानी कि पहले कम थे शिक्षक और एकदम से काफ़ी संख्या बढ़ गई। तो इसकी वजह से ये कुछ शिका, शिकायतें हुई, इसके बारे में कुछ शिक्षकों ने शिकायतें की हैं, तो उससे ये एक तरह से स्कैम पकड़ में आया है और एक साल में अड़तीस प्रतिशत शिक्षकों की संख्या बढ़ गई। तो इससे ये चीज़ जाँच के घेरे में आई और यहाँ पर बताया गया है क्योंकि ये फर्जी रजिस्ट्रेशन जो भी हुए हैं, कई फर्जी रजिस्ट्रेशन किए गए हैं और यहाँ पर एनआईओएस के माध्यम से हुए हैं, इसलिए इसके बारे में जांच के लिए कहा गया है। ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। हालांकि अभी जांच को लेकर चूंकि केंद्र से कहा गया है, केंद्र ने अभी रिप्लाई तो नहीं दिया है, लेकिन ऐसा सूत्रों के अनुसार इस न्यूज़ में बताया गया है दैनिक भास्कर में कि जल्दी ही CBi जांच इसकी होने की संभावना हो सकती है, जिसकी वजह से डीएलएड का परीक्षा परिणाम रुक सकता है। ये आखिरी लाइन आप देख सकते हैं, देखें गौर से इसको। ये यहाँ दैनिक भास्कर के माध्यम से आपको बता रहा हूं मैं, इसलिए आप इसके अनुसार समझें इसको। तो संभावना है कि आपका रिजल्ट भी रोका जा सकता है अगर ये बात ज़्यादा उठती है, ज़्यादा आगे तक बढ़ जाती है। जैसा कि आपको पहले भी हुआ था कि इससे पहले जो केंद्रों पर पेपर सील टूटी गई थी, इसके बारे में एक न्यूज़ पब्लिश हुई थी, तो एनआईओएस के चेयरमैन ने आकर इसके बारे में एक मैसेज दिया था।
उसको क्लैरिफाई किया था कि ऐसा उसके बारे में क्या कार्रवाई वो करेंगे। तो हो सकता है ये जानकारी भी जल्दी ही अब इस पर कदम उठाए जा सकते हैं। देखते हैं ये आगे क्या होगा। यहाँ पर जो मेन है वो हम समझते हैं। देखिए यहाँ तो आंकड़े दिए गए हैं तो इस पर हम जा, जाएंगे नहीं। जो मेन चीज़ है, शिक्षा सचिव ने केंद्र से CBi जांच कराने की मांग की है। तो शिक्षा सचिव जो है एक बड़ी पोस्ट है और विभाग ने करोड़ों रुपए के घोटाले की आशंका इसमें जताई है। आप यहाँ आंकड़े भी दिखाए गए हैं कि एक साल में किस हिसाब से किन किन स्कूल्स में, ये वहाँ के स्कूल्स के बारे में बताया गया है, उनके आंकड़े दिए गए हैं। और उसके बाद यहाँ शिकायत को पढ़िए आप, ये यहाँ पर दिखाएगा आपको सब चीज़ें जानकारी। इस पूरे मामले में कुछ शिक्षकों ने जब शिकायत की तो डीएलएड के डीएलएड ने जो स्कूल के अप्रशिक्षित शिक्षकों का नाम मांगा तो स्कूल प्रबंधन ने रेट तय कर दिया था। यह कह दिया था कि चाहे स्कूल के शिक्षक हों या बाहर के शिक्षक हों, साठ हजार रुपये दें और एनआईओएस से डीएलएड कर लें। तो आप समझ सकते हैं कि साठ साठ हज़ार रुपये यहाँ पर मांगे जाने की संभावना बताई जा रही है कि ऐसा इसमें शिकायत में कहा गया है। तो आप सब सकते हैं, समझ सकते हैं इससे कितना बड़े लेवल का ये घोटाला हो सकता है अगर ये चीज़ें जांच में बिल्कुल सही पाई गई तो। ऐसा आपने भी सुना है, कई जगहों पर पैसे लिए जा रहे थे, ज़रूर सुना होगा। तो इसकी संभावना भी काफ़ी हैं। और पैसे देने के नाम पर बतौर शिक्षक उनके नाम भेजे गए हैं एनआईओएस डीएलएड को और एनआईओएस में उनका रजिस्ट्रेशन कराया गया है। शिकायत को गंभीरता से लेते हुए शिक्षा सचिव ने हर जिले के विद्यालयों की जांच के आदेश डीएससी को डीएससी को दे दिए हैं। और कई निजी स्कूलों में यहाँ वर्षों से पढ़ा रहे शिक्षकों को नज़रअंदाज कर दिया गया, जिसने पैसे नहीं दिए उससे बिना एक दिन की ए कक्षा के शिक्षक घोषित कर दिया गया। तो यहाँ पर देखिए ये सब बताया गया है कि फर्जी तरीके से शिक्षकों का रजिस्ट्रेशन पैसे लेकर किया गया है। 2017 और इसके आंकड़े भी दिए गए हैं 16-17 के कि कितना अंतर आया, आप देख सकते हैं। सारी जानकारी इसमें है। आप ये झारखंड का जो सेक्शन है दैनिक भास्कर डॉट कॉम पर, ये आप जाके पढ़ सकते हैं। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आपको, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो ये सारे आंकड़े यहाँ पर बताए गए हैं। और यहाँ पर जो मेन बात यही है कि आ, आ, मतलब आपको रिजल्ट रुकने की संभावना भी बताई जा रही है और CBi जांच की भी यहाँ पर बात की गई है। लेकिन अभी जब तक फाइनल न्यूज़ एनआईओएस के चेयरमैन अपनी तरफ से नहीं बताते हैं या क्या इसके बारे में कदम उठाया जाएगा नहीं होता है, तब तक आप इसको लेकर बहुत ज़्यादा परेशान भी ना हो। नज़र ज़रूर रखें, कोई भी चीज़ पर अपडेट रहें, जिससे कहीं कोई चेंज आता है तो आपको पता चले, लेकिन पैनिक ना हो। अभी ये खबर जारी की गई है आज ही, अब देखते हैं इसके बारे में क्या कदम उठाया जाएगा। लेकिन अभी यही है कि ये आपके लिए बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जो शिक्षक हैं, अगर आप उनमें से कोई हैं जिन्होंने अपने ज़िले में, आप किसी भी स्टेट से हों, वहाँ पर फर्जी तरीके से रजिस्ट्रेशन कराया है, पैसे देकर आपसे काम करवाए गए हैं कुछ, तो आप इस चीज़ के लिए थोड़ा ध्यान रखें। हो सकता है कि वहाँ पर भी इस चीज़ की जांच की जाए और आप इसमें परेशानी में आ जाएं। तो ये न्यूज़ इसीलिए इंपॉर्टेंट थी, इसलिए मैंने शेयर की कि आप अगर कोई ऐसे शिक्षक हैं या आपके मित्र हैं, कोई भी हैं, तो उन्हें अलर्ट कर दीजिए कि इस तरह की चीज़ पकड़ में आ गई है और इसकी संभावना है कि जांच होगी।
तो देखिए, ये थी important news. I am sure आपको बहुत इंपॉर्टेंट लगी होगी ये। तो आप प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे सब तक ये पहुँचे, और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और आगे जानकारियों के लिए और लेक्चर्स के लिए देखते रहिए AD Education. Like, share and subscribe. Thank you.